Hello friends, एक फिर से आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। और आज के वीडियो में हम लोग जानेंगे कोर्स फाइव के आपका अंदर में आता है नॉलेज, और नॉलेज को हिंदी में ज्ञान बोलते हैं। तो ज्ञान क्या है और इसकी विशेषताएँ के बारे में हम लोग जानेंगे। तो ज्ञान के बारे में तो आप सभी लोग जानते ही होंगे, थोड़ा सा हम डिटेल में चर्चा करेंगे। ज्ञान वह बौद्धिक अनुभव है जो ज्ञानेंद्रियों द्वारा प्राप्त किया जाता है। आप देखते होंगे जैसे कि नाक, कान, आँख, ये सब क्या सेंसेस होते हैं जो हमारे इसके थ्रू हमको नॉलेज मिलता है। जैसे कि आपको कोई गर्म पानी में हाथ रखने को बोलेगा तो आपका सेंस तुरंत समझ जाता है, हाथ हटा लेता है। या कोई भी जैसे आग के ऊपर हाथ रखता है तो वो तुरंत हट जाता है। इस तरह से यहाँ पे आप समझ सकते हो। ज्ञान शब्द की उत्पत्ति संस्कृति के ज्ञा धातु से हुई है, जिसका अर्थ है जानना, बोध एवं अनुभव आदि। इससे स्पष्ट होता है कि ज्ञान वह माध्यम है जिसमें किसी तथ्य, वस्तु एवं अवधारणा को उसी रूप में समझा जा सकता है जिस रूप में वह है। ज्ञान नॉलेज का हिंदी रूपांतरण है जिसका आशय जानने से है। ज्ञान प्राप्त करने हेतु बुद्धि का होना आवश्यक है। ज्ञान उत्पत्ति में दो प्रमुख पक्ष होते हैं, ज्ञाता एवं ज्ञेय। तो ज्ञाता क्या होता है फ्रेंड, जो ज्ञान प्राप्त करने वाला होता है, और ज्ञेय क्या होता है, जो ज्ञान देने वाला होता है। ज्ञान ज्ञाता के ही आसपास घूमता है, अतः ज्ञाता के अभाव में ज्ञान का अस्तित्व संभव नहीं है। आप देखते होंगे ज्ञान जो ज्ञाता के आसपास ही घूमता रहता है। आप परिवार में होंगे तो अगर आप छोटे होंगे तो आप कोई भी चीज़ मम्मी पापा से पूछते तो आपको तुरंत बता दिया जाता है, या जो भी आपसे बड़े होते हैं तो वही इसमें बोला जा रहा है कि ज्ञान जो है, ज्ञाता जो है, आप ज्ञान आपके ज्ञाता के पास ही घूमता रहता है। जो ज्ञान देने वाला होता है, जो ज्ञान लेने वाले के आसपास ही घूमता रहता है, बस आपको पहचानने की देर है। उसके बाद अतः ज्ञाता के अनुभव में ज्ञान का अस्तित्व संभव नहीं है। जब मनुष्य किसी वस्तु या विचार को अनुभूति, बोध, विश्वास, तर्क एवं अनुभव के आधार पर स्वीकार कर लेता है, तभी ज्ञान का सृजन होता है। तो कोई भी ज्ञान आप सीख रहे हो, आप उसको स्वीकार कर लेते हैं या सीख लेते हैं, तभी ज्ञान का यहाँ पे सही रूप में सृजन किया जाता है। उसके बाद है ज्ञान का अर्थ एवं परिभाषा। ज्ञान का क्या अर्थ है, डेफिनेशन। ज्ञान कुछ तथ्यों को सीखने, याद करने, समझने आदि के माध्यम से एकत्रित की गई जानकारी का संग्रह है। यानी कि आप बोल सकते हो कलेक्शन ऑफ इंफॉर्मेशन है। जो भी आप सीख रहे हो, याद कर रहे हो या समझ रहे हो, उसी का एक कलेक्शन है। ज्ञान वास्तविक या सत्य होना चाहिए। ज्ञान हमेशा सच होना चाहिए। बौद्ध दार्शनिकों की दृष्टि से ज्ञान वह है जो मनुष्य को सांसारिक दुखों से छुटकारा दिलाए। तो बौद्ध दार्शनिकों के हिसाब से क्या है ज्ञान? ज्ञान तो वो है जो आपके बाहरी दुखों को छुटकारा दिलाते हैं, यानी कि सांसारिक जो भी दुख होता है उसे छुटकारा जो दिलाए, तो वहीं बौद्ध दार्शनिकों की दृष्टि से बताया जा रहा है। उसके बाद है वेबस्टर ने ज्ञान को वास्तविक अनुभव द्वारा प्राप्त जानकारी के रूप में बताया।
उसके बाद प्लेटो के अनुसार ज्ञान दो प्रकार के हैं, स्कूली ज्ञान और स्कूल के बाहर का ज्ञान। तो स्कूली ज्ञान तो वो जो आप सीखते हो स्कूल में, और स्कूल के बाहर का ज्ञान जो आप समाज में सीखते हो। उसके बाद है शंकर के अनुसार तो ये अपरा ज्ञान और परा ज्ञान होता है, दो मेनली टाइप के ज्ञान है। अपरा ज्ञान मतलब संसारिक ज्ञान, लौकिक जगत बोलते हैं इसको, और परा ज्ञान मतलब परमात्मा और आध्यात्मिक ज्ञान होता है इसमें। तो उसके अदर टाइप्स देखेंगे हम, personal knowledge, general and specific knowledge, structure knowledge, strategic knowledge. तो ये सब आप देख सकते हैं, हिंदी में भी लिखा हुआ, व्यक्तिगत ज्ञान, सामान्य और विशिष्ट ज्ञान, संरचनित ज्ञान, रणनीतिक ज्ञान, औपचारिक और अनौपचारिक ज्ञान। तो उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं इसको, ज्ञान निम्न बातों पर टिका है, जानकारी की सत्यता, जानकारी की सत्यता में विश्वास, जानकारी की सत्यता का प्रमाण। अगर ये तीनों चीज़ है ज्ञान में, तब आपका ज्ञान यहाँ पे बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही होगा और ओरिजिनल होगा। अदरवाइज़ आपका ज्ञान वो ज्ञान नहीं माना जाएगा, जस्ट एक इन्फॉर्मेशन माना जाएगा। उसके बाद है ज्ञान की प्रकृति और विशेषताएं। ज्ञान विश्वासों का एक समूह है, ज्ञान में प्राधिकरण शामिल है, ज्ञान अनुमोदन और प्रमाण चाहता है, ज्ञान के लिए कुछ आधार और कारणों की आवश्यकता होती है, ज्ञान की मान्यता और युक्तिकरण की आवश्यकता होती है, ज्ञान विश्वासों के लिए सफलता की स्थिति है, ज्ञान नियंत्रण की शक्ति है, सामान्य ज्ञान के बिना ज्ञान मूर्खतापूर्ण है। उसके बाद है ज्ञान प्राप्ति के स्रोत या तरीके, सोर्सेस ऑफ नॉलेज क्या क्या है। सीखने में रचनात्मकता मिलती है, रचनात्मकता सोचने की ओर ले जाती है, सोच ज्ञान प्रदान करती है, ज्ञान आपको महान बनाता है। ये कौन कहते हैं? ए पी जे अब्दुल कलाम साहब कहते हैं। तो ये है सोर्सेज, संस्कृति से आप सीखते हो, अनु, अनुभव द्वारा सीखते हो, प्रयोग द्वारा सीखते हो, कोई भी एक्सपेरिमेंट के द्वारा, अनुमान, अंतर्ज्ञान या अंतर्दृष्टि जो आप अपने अंदर की जो आत्मा को बोलते हैं हम, उसके एवं एहसास, याद, अवलोकन, अनुभूति, स्वाभाविक कारण, इन सब चीज़ों से आप ज्ञान सीखते हो। तो यही सब था फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप सभी को सही में आ गया होगा। और अदर कोर्स का आपको वीडियो देखना तो जाके देख लीजिए, प्लेलिस्ट में सब वीडियो डाल रखा है और आपको ईपीसी का भी मिल जाएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching this video.